नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। दोस्तों देखिए, जो cg police भर्ती परीक्षा 2024 की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ ही साथ अन्य एग्जाम, छात्रावास अधीक्षक या फिर cgpsc vyapam की जो भी एग्जाम होगा आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो ये जो है अगर हम देखें तो पुलिस भर्ती विशेष के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अंकगणित है और इस अंकगणित के अंतर्गत पहला जो हम देखेंगे आज ये होगा हमारा चैप्टर भाग वन है और ये सरलीकरण से देखेंगे, मतलब सिंप्लीफिकेशन। तो देखिए सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण का गणित हम लोग आज क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। और बहुत सारे एग्जाम में अगर हम देखें cg vyapam का तो इस तरह से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो चलिए दोस्तों, चैनल में अगर पहली बार आप जुड़े होंगे, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करके रखिएगा ताकि वीडियो डालो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए सरल कीजिए। पहला क्वेश्चन है, इसी तरह से क्वेश्चन आते हैं आपके, जैसे 6010 माइनस 6000 भागी 10। तो देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चन, इसके बाद सही बटा भी देखेंगे और जो है आगे और क्वेश्चन करेंगे। तो शुरू जो है स्टार्टिंग हम सरल गणित से करेंगे ताकि हमको समझ में आए और बेसिक से करेंगे। तो सबसे पहले हम इस टाइप का गणित हल करने के लिए नियम है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, आप कॉपी में नोट करते चलिए। बॉडमस, बॉडमस, तो देखिए बॉडमस जो है ये आपको याद रखना है, बॉडमस को ये हम ध्यान रखें। सबसे पहले बी फॉर ये हो जाएगा आपका ब्रैकेट, सबसे पहले आपको ब्रैकेट हल करना है, बी फॉर ब्रैकेट, और उसके बाद जो है ऑफ, ओ ऑफ हो जाएगा आपका, डी फॉर हो जाएगा डिवीज़न, डी फॉर डिवीज़न, और आपका है एम फॉर, एम फॉर हो जाएगा आपका मल्टीप्लिकेशन, ये, ये सभी जानते हैं आप। ए फॉर हो जाएगा आपका एडिशन, ए फॉर हो जाएगा एडिशन, और, और आपका यहाँ पे देखिए ए फॉर एडिशन, उसके बाद एस फॉर बचा है आपका हो जाएगा सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन। तो देखिए यहाँ पे आप सभी जानते हैं, इसको अगर हम हिंदी के रूप में देखें तो हिंदी के रूप में बॉडमस का सबसे पहले हम रेखा कोष्टक हल करते हैं, हिंदी में भी हम समझ लेते हैं फिर चालू करेंगे। ये पहले आप समझ लें, पहले रेखा कोष्टक जो होता है उसको हल करते हैं, फिर उसके बाद कोष्ठक को हल करते हैं, फिर उसके बाद ऑफ मतलब का, और यहाँ पर डिवीज़न मतलब होता है भाग, फिर उसके बाद भाग, सबसे पहले ये क्रम ध्यान रखिएगा, उसके बाद भाग, फिर उसके बाद गुणा को हल करते हैं, फिर गुणा के बाद जोड़ को हल करते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, और अंतिम में जो रहता है उसको घटा देते हैं दोस्तों, जो माइनस का चिन्ह होता है। तो बॉडमास को सबसे पहले हमने ये समझा कि जो पहले रेखा कोष्टक दिया है उसको आप हल करिएगा, उसके बाद जो भाग दिया है उसको हल करिए, उसके बाद गुणा को हल करना है, उसके बाद जोड़ को हल करना है और अंतिम में हमको जो बचेगा उसको घटा देना है। ये नियम आप फॉलो करेंगे तो आपसे कभी भी गणित जो है गलत आंसर नहीं होगा, हमेशा आप करेक्ट आंसर ला सकते हैं। तो चलिए पहला देखते हैं, हमारा क्वेश्चन है छः हज़ार दस माइनस छः हज़ार। तो सबसे पहले हम नियम में क्या देखे हैं, माइनस यहाँ दिया हुआ है पहले, तो माइनस नहीं करना है। सबसे पहले हम नियम में क्या देखे हैं, तो यहाँ हम सॉल्यूशन करते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे जो है अब हमारा हमने नियम में जो देखा है, सबसे पहले हम करेंगे क्या, यहाँ पर देखिए जो भाग है, सबसे पहले क्या है, भाग है। देखिए छः हज़ार दस है माइनस छः हज़ार भागित दस, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कोष्टक है क्या यहाँ पे, कोई भी कोष्टक नहीं है, तो हम क्या हल करेंगे, देखेंगे रेखा कोष्टक भी नहीं है, का भी नहीं है, और यहाँ पर देखें भाग है, तो भाग अब आएगा कंटिन्यूटी में। तो छः हज़ार में दस का भाग देंगे तो दस एक कम दस, यहीं से कर लीजिए, दस छक्के साठ और दस शून्यम और दस शून्यम, तो छः सौ हो गया। सीधा सीधा इसका आंसर आ जाएगा छः हज़ार दस माइनस छः सौ। ये आप देख सकते होंगे, यहाँ पर देख रहे होंगे, आपको समझ में भी आ रहा होगा। तो देखिए छः हज़ार दस में जब हम छः सौ माइनस करेंगे दोस्तों तो कितना आएगा, यहाँ पे छः सौ माइनस कर लीजिए तो शून्य एक दस में से छः गया तो चार हो जाएगा यहाँ पर आपका, और हासिल लाया एक, हाथ की लाया एक, छः में से एक गया तो कितना हो जाएगा पाँच, तो पाँच हज़ार चार सौ दस। ये तो है एकदम सिंपल सा उदाहरण जिसको हमने देखा, एक सीखने के लिए हमने देखा कि जो पहले भाग है तो भाग किया। अगर यहाँ पर भाग नहीं होता, ये भी मैं क्लियर कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ अगर मान लीजिए दस गुणा बीस होता, यहाँ पर दस गुणा बीस होता तो पहले हम क्या करते हैं, पहले जो है हम भाग ही करते, उसके बाद गुणा करते। अगर ब्रैकेट में रहता ये छः हज़ार तो पहले ब्रैकेट को हल करते, उसके बाद भाग देते, उसके बाद गुणा देते, फिर उसके बाद प्लस का चिन्ह रहता तो उसको जोड़ते, अंतिम में घटा देते। तो ये मैं बार बार रिपीट किया हूँ आपको ताकि आपको याद रहे एग्जाम के दृष्टिकोण से। एक चीज़ और दोस्तों देखिए, सामान्य ज्ञान जो है आपका वो तो सबको ही बनाएंगे, बाकी जो मैथ्स कर लेगा वो प्लस पॉइंट पे रहेगा। किसी भी एग्जाम के लिए मैथ्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है सिलेक्शन पॉइंट के लिए, तो आप जरूर सॉल्व करें। अब देखिए सेकेंड नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले दिया है बहत्तर भाग नौ, बहत्तर भागित नौ का। अब देखिए का आ गया यहाँ पे एक बट्टे तीन है, ये ध्यान रखिएगा कैसे लिखा है, ये ऐसे लिखा है एक बटे तीन मैं लिख के बताता हूँ कि एक बटे तीन धन दो बटे तीन, अब है गुणा एक सही एक बटे दो, ऐसा फॉर्म पे है। ये वाला जो लिखा है इसको मैं यहाँ लिख के बता रहा हूँ समझने के लिए आपका। तो एक सही एक बटे दो। तो अब सबसे पहले हम इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व करेंगे। ये मैं सॉल्व करके बता रहा हूँ आपको, दो एकम दो, ऐसे सही बट रहा था उसको ऐसे सॉल्व करते हैं, दो एकम दो और ऊपर में जो एक है उसे जोड़ देंगे तो दो एकम दो और धन एक कितना हो जाएगा तीन, तो ये क्या हो जाएगा तीन बटा दो। इससे पहले क्या है एक बटा तीन धन दो बटा तीन और गुणा हो जाएगा तीन बटा दो। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर हम जो है, यहाँ बहत्तर है, बहत्तर भागित यहाँ पे है नौ, बहत्तर भागित क्या है नौ है का। अब करेंगे हम लोग, देखिए एक बटे तीन है धन दो बटे तीन है, उसके बाद गुणा अभी हमने सॉल्व किया दो एकम दो, दो और एक तीन, तीन बटा दो। तो देखिए ये बहत्तर भागित है, बहत्तर भागित नौ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ देखिए क्या किए हमने, ये जो सही बटा था उसको सबसे पहले तोड़े तो ये आ गए तीन बटे दो के रूप में, ये आप देख पा रहे होंगे। आगे देखते हैं, चलिए अब हम कैसे सॉल्व करेंगे। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो है ये तीन का भाग कर देंगे, ये का दिया है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, का को करते हैं भाग से पहले। तो ये तीन का नौ से भाग कर देंगे तो तीन तिया नौ, तो अब क्या आ जाएगा यहाँ पे बहत्तर भागित, अब क्या हो गया दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं तीन का, देखिए सबसे पहले का को हल करते हैं, उसके बाद भाग को हल करते हैं, क्योंकि बोडमास आप सभी जान चुके हैं। तो तीन का नौ का तीन से भाग देंगे नौ को, तो तीन तिया नौ, तो ये तीन आ गया, यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद अब क्या करेंगे, अब जो है हम देखेंगे, देखिए यहाँ पे होगा आपका, चाहे आप तो ये कटा भी सकते हैं सीधा सीधा एक लाइन में, या फिर चाहे तो एक बार उतार भी सकते हैं। धन हो जाएगा आपका, यहाँ पे क्या आ जाएगा धन आ जाएगा यहाँ पे। देखिए अब बचा क्या है दो बटे तीन, क्योंकि एक बटे तीन तो सॉल्व हो गया यहाँ पे, तो दो बटे तीन हो जाएगा गुणा तीन बटा दो। यहाँ तक तो समझ में आ गया आप सभी को। अब क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पे हम करेंगे भाग करेंगे। अब अब क्या करेंगे भाग को, तो तीन बहत्तर भागित तीन है तो बहत्तर को तीन से भाग दे देंगे तो कितना आएगा तीन दूने छः, ये हासिल है एक बचा है तो तीन तीन चौक बारह, तो ये चौबीस बच गया। यहाँ तो समझ में आ गया होगा आपको। प्लस हो जाएगा दो बटे तीन गुणा तीन बटे दो। देखिए बॉडमास नियम को लेकर के ही आपको सॉल्व करना है। तो अब क्या बचेगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये तीन तीन से कट गया क्योंकि गुणा है, और ये दो दो से कट गया, तो यहाँ पे क्या बचेगा दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं यहाँ चौबीस है और धन ये सब कट गया तो एक आया, तो चौबीस और एक कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो यहाँ आपका जो पच्चीस ऑप्शन में आंसर होगा वो करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरह से ये मैथ्स आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आप सभी से। और एक बार और अच्छे से आप देख लीजिएगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, अब आप नोट डाउन करते चलिए, आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है आपका, इस तरह से भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। चलिए देखिए, कविता के पास पास जो है सौ रुपये तथा पचास रुपये के कुल पचासी नोट हैं, जिसका कुल मूल्य पाँच हज़ार है। इनमें से पचास के कितने नोट हैं? देखिए इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सरलीकरण में। तो हम क्या करेंगे, माना कविता के पास, किसके पास, कविता के पास माना हमारे, हम देखें कि पचास के कितने नोट है कह रहा है। पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, तो हम पचास के नोट ही पहले मानते हैं। पचास का जो नोट है वो कविता के पास कितना है, मान लीजिए पचास के नोटों की जो संख्या है वो कितना है, मान लेते हैं हम एक्स है। क्या मान लेते हैं हम, एक्स मान लेते हैं। अब उसके बाद देखेंगे सौ का नोट कितना होगा, पचास का नोट जब एक्स मान रहे हैं तो सौ के नोटों की संख्या कितनी होगी, यहाँ पर ध्यान रखिएगा पचासी ऋण एक्स। क्यों? क्योंकि पचास का नोट कितना माना हमने, एक्स माना, तो सौ का नोट क्या करेंगे, सौ का नोट क्या कह रहा है यहाँ, पचासी, कुल पचासी नोट है, तो पचास के नोट तो हमने कितना मान लिया, एक्स मान लिया, और टोटल पचासी नोट है, मतलब पचास के भी नोट है और सौ के नोट है, दोनों मिला के पचासी है, इसलिए पचासी माइनस एक्स कर रहे हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो सौ के जो नोट हैं वो कितने निकले हमारे, पचासी माइनस एक्स। अब प्रश्न अनुसार क्या कह रहा है, ममता के पास सौ का तथा पचास के कुल पचासी नोट है, कुल कितने नोट है, पचासी नोट, जिनका कुल मूल्य कितना है, पाँच हज़ार। तो यहाँ पर हम देखेंगे पचास एक्स यहाँ हो जाएगा धन सौ हो जाएगा और पचासी ऋण क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और टोटल कितना नोट, कितना कुल मूल्य कितना है बोल रहा है उसका, तो पाँच हज़ार है बोल रहा है, ये ध्यान रखिएगा। तो पाँच हज़ार हमने लिख दिया, यहाँ पे क्या हो गया, पचासी हो गया, ठीक है। अब क्या हुआ कि पचास के नोट और सौ के कुल पचासी नोट है, तो पचासी नोट है जिसका कुल मूल्य कितना है, पाँच हज़ार। तो ये हमने बना लिया यहाँ पर समीकरण कि पचास एक्स, पचास के नोट है एक्स और सौ के नोट है पचास, पचासी ऋण एक्स, तो यही लिख दिया हूँ, दोनों नोट को लिख दिया हूँ। देखिए पचास के नोट एक्स है तो ये पचास एक्स हो जाएगा, और सौ के नोट कितने हैं, पचासी ऋण एक्स, तो सौ के नोट को जोड़ करके पचासी ऋण एक्स कर दिया, बस इतना ही है, बाकी कुछ भी नहीं है। यहाँ देखिए अब पचास एक्स, अब क्या आएगा बराबर, अब देखिए सीधा सीधा यहाँ पे ये हो जाएगा कि पचासी सौ, ये सौ का गुणा ये पचासी, क्योंकि ब्रैकेट है तो ब्रैकेट सबसे पहले हल करते हैं, तो सौ में पचासी का गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, पचासी सौ, सौ में पचासी का गुणा करेंगे तो पचासी सौ, ये पाँच हज़ार को इधर पक्षांतर कर देंगे तो हो जाएगा पाँच हज़ार। ये तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये पचासी सौ में ये पाँच हज़ार को हम घटा देंगे तो कितना बचेगा, पचासी सौ में पाँच हज़ार घटेगा तो बचेगा हमारा पैंतीस सौ। कितना बटेगा, बचेगा पैंतीस सौ। तो देखिए ये पैंतीस सौ बच गया। अब चूंकि पचास एक सौ है साथ में, पचास एक सौ भी लिख सकते हैं आप। अब एक सौ बराबर क्या करेंगे, एक सौ बराबर ये पैंतीस सौ बटा, मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ यहाँ पे पचास, ये बटा में चला जाएगा, चूंकि गुणा था तो ये भाग में चला जाएगा, तो एक शून्य एक शून्य से कट गया, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच शून्य शून्य एक बचा है तो सत्तर। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, सत्तर। तो पचास का जो नोट था वो कितना नोट था हमारे पास, सत्तर नोट था। तो इस तरह से आप जो है जितने भी मैथ्स इस टाइप से पूछे जाएंगे सरलीकरण से संबंधित, तो सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ तक समझ में आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये पचास एक्स है और सौ एक्स है, तो सौ का गुणा पचासी से किए तो पचासी सौ हुआ। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये सौ का गुणा एक सौ से होना है, ऐसा सोचे होंगे आप, तो सही बात है, सौ का गुणा एक सौ से करेंगे तो सौ एक्स, और इस सौ एक्स में पचास एक्स घटाएंगे तो पचास एक्स आएगा, उसी को यहाँ पे लिखा हूँ, ये आप पूरा क्लियर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इसी तरह से और जो है मैथ्स आपका आता रहेगा, आ, आपको मैथ्स पॉइंट कराते रहूँगा अंकगणित में, लाभ हानि भी मैं जल्द ही लेकर के आपके लिए वीडियो डालूंगा जिसमें आपको एग्जाम के लिए सरल हो। और, और आपको स-, चाहिए मतलब सिंप्लीफिकेशन का, तो आप कमेंट करके बताइएगा। आ, वीडियो कैसा लगा उससे जब जरूर कमेंट करिएगा। आपको धीरे चाहिए, थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट बेस्ड चाहिए, ये सारे चीज़ आप कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।